नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं बिना जॉब छोड़े आप एडवांस में पीएफ का पैसे कैसे विड्रॉल कर सकते हो, जो कि आपको यहां पर साइड में दिखाई दे रहा है। एक दिन में यहां पर सेटल हो चुका है। मैंने यहां पर कौन सा प्रोसेस फॉलो किया था उसके बारे में मैंने आप लोगों को डिटेल्स में बताने वाला हूं। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
आपको पहले क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। मोबाइल से भी कर सकते हो, लैपटॉप कंप्यूटर आपके पास जो भी है, आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है ई पी एफ ओ, यही आपको टाइप करना है। उसके बाद आपको सर्च बार में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है एम्प्लॉयज, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से एक पेज ओपन हो जाएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा करके दिखाई देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है online claim member account transfer, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से एक पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप मोबाइल में करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर पहले क्लिक कर देना है। आपके पास यहाँ पर थ्री डॉट भी आ सकता है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है डेस्कटॉप साइट। यहाँ पर पहले क्या करना है, अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट में कर लेना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से एक पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ। क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप इस पेज पर आ सकते हो। उसके बाद क्या करना है, आपने यूएन नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। यूएन नंबर के पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आपके पास यूएन नंबर नहीं है, यूएन नंबर कैसे पता किया जाता है उसका वीडियो आपको मिल जाएगा, इस वाले वीडियो जैसे खत्म होगा। अगर आपके पास यूएन नंबर है, आपके पासवर्ड नहीं है, पासवर्ड कैसे फॉरगेट करना है उसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा इस वाले वीडियो खत्म होने के बाद। सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है साइन इन, साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके जो अकाउंट है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है लेटर, लेटर के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद क्लेम करने से पहले आपको यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना है, आपने बैंक के केवाईसी एक बार जरूर चेक कर ले। बैंक केवाईसी चेक करने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा बड़ा करके यहाँ पर दिखाई देता हूँ, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है मैनेज, मैनेज के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है केवाईसी, केवाईसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हो आपके जो करंट केवाईसी जो भी दिखा वही वाले बैंक अकाउंट नंबर आपके सही है, मतलब उसी बैंक में आपके पैसे आएगा। तो आपको क्या करना है, आपने जो बैंक केवाईसी यहाँ पर दिखाई दे रहा है अपने bank account number IFSC code एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद ही जाके आपको क्लेम करना है, नहीं तो आपके पैसे यहाँ पर फंस जाएगा। इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब क्लेम करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऑनलाइन सर्विसेज, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लेम फ्रॉम 31 19 10 C and 10 D, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपने डिटेल्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जो कि मैंने यहाँ पर हाइड करके रखा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, मैंने जो अभी केवाईसी सेक्शन में जाके दिखाया था बैंक अकाउंट नंबर, वही वाले बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। बैंक अकाउंट नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है वेरीफाई, वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर यस दिखाई दे रहा है, यस के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर सबमिट हो चुका है और यहाँ पर साइड में देख सकते हो ग्रीन टिक भी दिखाई दे रहा है। अगर आपने यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर गलत फिल कर तो यहाँ पर ग्रीन टिक नहीं आएगा, इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अपने डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे कि अपने यूएन नंबर हो गया, अपने नाम हो गया, अपने पैन कार्ड नंबर हो गया, वो मैंने सारे कुछ यहाँ पर हाइड करके रखा हूँ, इस वजह से आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है। अगर आप चेक करने चाहते हो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन, इसी के ऊपर पहले क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, अगर आपने नौकरी छोड़ दिया तो आपके पास यहाँ पर डेट ऑफ एग्जिट करने के बाद फ्रॉम 19 और 10 से आएगा। यहाँ पर डेट ऑफ एग्जिट नहीं है, यहाँ पर बंदा काम कर रहा है, इस वजह से यहाँ पर PF advance from 31 आ रहा है। तो हमें क्या करना है, एडवांस में पैसे विड्रॉल करने के लिए इस बॉक्स के ऊपर पहले क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट सर्विसेज, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आपने 4-5 कंपनी में काम किया, यहाँ पर 4-5 मेंबर आईडी दिखाई देगा। जिस मेंबर आईडी से आप पैसे विड्रॉल करने चाहते हो आपको क्या करना है, यहाँ पर मेंबर आईडी को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इस मेंबर ने एक ही कंपनी में काम किया, इस वजह से यहाँ पर एक ही मेंबर आईडी दिखाई दे रहा है। तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट एडवांस पारा। हमें क्या करना है, यहाँ पर पारा सिलेक्ट करना है। कैसे करना है, पहले इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, अब जिस रीजन से भी पैसे विड्रॉल करने चाहते हो उसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। मैंने यहाँ पर कोविड के थ्रू पैसे विड्रॉल करने चाहता हूँ, इसी वजह से मैंने इसी के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद क्या करना है, कितना पैसे आप विड्रॉल करने चाहते हो वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अमाउंट फिल करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है लोकेलिटी। अगर आप गांव में रहते हो तो आपको क्या करना है, अपने गांव के एड्रेस फिल कर देना है। अगर आप शहर में रहते हो तो आपको क्या करना है, अपने रूम नंबर, अपने बिल्डिंग नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, अपने स्टेट के नाम यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आपने स्टेट यहाँ पर चूज करना है। स्टेट कैसे चूज करना है, पहले इसी के ऊपर क्लिक करना है। आपने स्टेट जो भी है वो आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है डिस्ट्रिक्ट, आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। आपने डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिटी, अपने सिटी के नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर मैंने एक चीज़ बता देता हूँ, आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस है वही आपको फिल करना है, ऐसे कुछ भी नहीं है। कोई भी एड्रेस आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, अपने परमानेंट एड्रेस भी फिल कर सकते हो, अपने करंट एड्रेस भी यहाँ पर फिल कर सकते हो। नहीं तो आप यहाँ पर दिल्ली दिल्ली भी डाल सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एड्रेस के वजह से कोई भी क्लेम यहाँ पर रिजेक्ट नहीं होता है। यहाँ पर आप हरियाणा हरियाणा करके भी फिल कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने एरिया के पिन कोड यहाँ पर फिल कर देना है। पहले इसके ऊपर क्लिक करना है, अपने एरिया के पिन कोड यहाँ पर इसी तरीके से फिल कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है चूज फाइल, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर अपने चेक के इमेज सबमिट कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पर अपने पासबुक के इमेज सेट कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर आप चेक सबमिट करने चाहते हो अपने चेक में नाम प्रिंटेड होना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपके क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। इस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर आप पासबुक सबमिट करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, अपने बैंक मैनेजर के सिग्नेचर और स्टैम्प होना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपके क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है फॉर्मेट जो होगा जेपीजी एंड जेपीईजी। अगर आप चेक करना चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, यहाँ पर पीडीएफ फाइल सबमिट नहीं कर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो 100 केबी से 500 केबी के अंदर साइज होना चाहिए। अगर आपके इमेज 100 केबी से कम है यहाँ पर आप सबमिट नहीं कर सकते हो। अगर आपके इमेज 500 केबी के ऊपर है यहाँ पर आप सबमिट नहीं कर सकते। तो हमें यहाँ पर चेकबुक के इमेज सेट करना है, नहीं तो पासबुक के इमेज सेट करना है। सेट करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है चूज फाइल, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद डायरेक्ट कैमरा ऑन करके भी यहाँ पर फोटो खींच के सबमिट कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो मेरे पास यहाँ पर फाइल में पड़ा है, मैंने यहाँ पर सेट कर लेता हूँ पहले। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पर इमेज सेट कर चुका हूँ। अगर आप चेक करने चाहते हो आपके इमेज सही है या गलत है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है व्यू, व्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो बैंक पासबुक में बैंक मैनेजर के साइन और बैंक के यहाँ पर सील होना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपके क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर क्लोज दिखाई दे रहा है, मैं क्लोज के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान रखना है, अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना बहुत जरूरी है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है यहाँ पर आप क्लेम नहीं कर सकते हो, इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है गेट आधार ओटीपी, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अपने आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर पे आपके पास एक ओटीपी आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास ओटीपी आ चुका है, यहाँ पर मैंने ओटीपी फिल कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखा दे रहा है validity OTP and submit claim form, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है।
अब यहाँ पे देख सकते हो हमारे यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आप क्लेम स्टेटस चेक करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, ऊपर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऑनलाइन सर्विसेज, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ट्रैक क्लेम स्टेटस, आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपने जितना भी यहाँ पर क्लेम किया है यहाँ पर आपको डिटेल्स में दिखाई देगा। अगर आप चेक करना चाहते हो इसी तरीके से आप चेक कर सकते हो। आपने जो भी क्लेम किया है उसका डिटेल्स अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको साइड में आना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है व्यू पीडीएफ, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, थ्री डॉट में क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है डेस्कटॉप साइड, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है डाउनलोड, डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके ईपीएफ अकाउंट में जो भी डिटेल सेव है आपको यहाँ पर दिखाई देगा। क्लेम करते वक्त आपने चेक दिया या पासबुक दिया, अगर आप चेक करना चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, यहाँ पर भी आपको डिटेल्स में दिखाई देगा। ये था कंप्लीट प्रोसेस। अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना बिल्कुल भी ना भूलें।